नमस्कार दोस्तों, एक important topic sudden stratospheric warming. ये टॉपिक न्यूज में क्यों है? साउथ इंडिया में भयंकर बारिश हुई है। कह सकते हैं कि आप नॉर्मल के 10 गुना बारिश 1 जनवरी से लेकर 17 जनवरी 2021 के बीच में। अगर आप बात करें, ठीक है, ये रहा अपना इंडियन पेनिनसुला, इधर है आपका बे ऑफ बंगाल, यहाँ पे आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है, नीचे की तरफ तमिलनाडु, और कहीं ना कहीं इस समय पे नवंबर, खैर जनवरी की बात तो नहीं कर रहा मैं, दिसंबर नवंबर के समय पे जब मानसून रिट्रीट कर रहा होता है तो तमिलनाडु के कोस्ट पे और आंध्र प्रदेश में बारिश होती है। बट 1 जनवरी से 17 जनवरी 2021 के बीच में जो बारिश है वो कहीं ना कहीं इसलिए भी होती है कि बे ऑफ बंगाल में कभी-कभी लो प्रेशर रीजन्स बन जाते हैं। इस लो प्रेशर एक्टिविटी के चलते साइक्लोन फॉर्मेशन होता है छोटे लेवल का और कोस्टल इलाकों में पानी बरसता है, सिंपल। लेकिन कहीं ना कहीं 1 जनवरी से 17 जनवरी के बीच में जो पानी है वो बहुत ज्यादा बरसा है, 10 गुना ज्यादा बरसा है व्हेन कंपेयर टू नॉर्मल। और कहीं ना कहीं बोला जा रहा है कि जो विंटर रेन हुई है और ये जो जरूरत से ज्यादा विंटर रेन हुई है, ये हुई है due to sudden stratospheric warming that has happened in the Arctic region. Tamil Nadu में जो रेनफॉल आती है उससे 10 गुना ज्यादा रेनफॉल आई है। जितनी भी तमिलनाडु के 38 डिस्ट्रिक्ट हैं सब में एक्सेस रेनफॉल हुई है, 60% more than the normal for this time of the year. Kerala में नॉर्मल से 19 गुना, कर्नाटका में नॉर्मल से 12 गुना। ठीक है भाई, क्यों हुआ? क्योंकि एक Sudden Stratospheric Warming इवेंट हुआ है 5 जनवरी 2021 को, और ये इवेंट हुआ है आर्कटिक रीजन में, जो कि कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि जो हमारा तमिलनाडु वाला, जो बे ऑफ बंगाल वाला इलाका है, वहां से 7,800 किलोमीटर दूर है। ये जो साउदर्न टिप ऑफ तमिलनाडु है, this is somewhere 7,800 kilometre from Barents Sea. अब अगर बैरेंट सी की बात हो रही है तो बैरेंट सी की लोकेशन देखनी पड़ेगी। तो यहां दिख रहा है आपको बैरेंट सी। बैरेंट सी की लोकेशन देखिए तो आपको साउथ की तरफ स्कैंडिनेवियन कंट्रीज नजर आ रही हैं, तो इधर नॉर्वे नजर आ रहा है, ठीक है, स्वीडन नजर आ रहा है, फिनलैंड नजर आ रहा है, और इधर पूरा का पूरा रशिया नजर आ रहा है। ठीक है भाई, ऊपर की तरफ आपका स्वालबर्ड नाम का आइलैंड है नॉर्वे का। बैरेंट सी एक्चुअली में न्यूज में, इसलिए मैं आपको इसकी लोकेशन दिखा रहा हूं। ओवरऑल वर्ल्ड मैप पे अगर आप इसकी लोकेशन देखो तो somewhere here is Barents Sea, this is Barents Sea. और पास में देखिए तो साउथ में तीन कंट्रीज आपको नजर आ रही हैं, नॉर्वे, फिनलैंड और रशिया। याद रखिएगा स्वीडन बाउंड्री नहीं बना रहा है बैरेंट सी के साथ। अगर आप देखें तो स्वीडन की इधर बैरेंट सी के साथ बाउंड्री नहीं बनी, बट नॉर्वे की बैरेंट सी के साथ बाउंड्री बन रही है। स्वालबर्ड नाम का जो आपका आइलैंड है इसकी बाउंड्री बन रही है बैरेंट सी के साथ, ये नॉर्वे का आइलैंड है। और इस तरफ है आपका क्या, इस तरफ है आपका रशिया, मुरमांस्क नाम की एक जगह है, यहाँ पे लोग अच्छा खासा ये नाइट लाइट, ये जो आपकी ऑरोरा बोरियालिस होता है इसको देखने के लिए जाते हैं। और ये है न्यूज, और इसी के कंटेक्स्ट में है आज की वीडियो। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये जो इवेंट हुआ है, मतलब जो तमिलनाडु में, केरला में जो बारिश हुई है, ये सडन बारिश किसके साथ जोड़ी जा रही है? ये जोड़ी जा रही है Sudden Stratospheric Warming के साथ, जो कि बैरेंट सी के पास हुई है। अब ये Sudden Stratospheric Warming क्या होती है, इसको अगर आपको समझना है तो आपको एक फिनोमेना जरूर समझना पड़ेगा, Polar Vortex. और इसके साथ साथ आपको एक और चीज समझनी पड़ेगी, जेट स्ट्रीम्स।
तो मैं आपको Sudden Stratospheric Warming नहीं समझा सकता जब तक मैं आपको Polar Vortex ना समझा दूं, और कहीं ना कहीं जेट स्ट्रीम्स मैं पहले आपको समझा चुका हूं, उसके बारे में भी मैं आपको आगे बताता हूं। पहले कब कब ऐसी Sudden Stratospheric Warmings आई हैं वो भी मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, और उसके क्या-क्या पोटेंशियल साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं ये सब मैं आपको बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक नहीं किया है तो। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए, हेल्प करने के लिए ज्वाइन बटन दबा के मेंबर बन सकते हैं चैनल के। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट्स जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए। तो अगर आप टेक्निकल डेफिनेशन देखो Sudden Stratospheric Warming की, तो होता क्या है, Sudden Stratospheric Warming में जो स्ट्रेटोस्फीयर है, स्ट्रेटोस्फीयर में एकदम से वार्मिंग होती है। कुछ ही दिन में जो टेम्परेचर है वो 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म हो जाता है। अब आप बोलोगे स्ट्रेटोस्फीयर क्या है? भाई मैं आपको बिल्कुल सिंपल बात बता दूं। मान लीजिए ये है अर्थ की सरफेस। मैं थोड़ा सा एक पेन ऑन कर लेता हूं जिससे चीजें आपको थोड़ी और क्लियर नजर आए, ठीक है। ये है मान लीजिए अर्थ की सरफेस, ओके। अर्थ की सरफेस के अगर आप ऊपर चलते चले जाओगे तो कुछ हद तक आपका रहेगा ट्रोपोस्फियर। ट्रोपोस्फियर के ऊपर आएगा आपका स्ट्रेटोस्फियर। ये जो ट्रोपोस्फियर और स्ट्रेटोस्फियर को सेपरेट करने वाली जो बाउंड्री है इसको बोला जाता है ट्रोपोपॉज, ठीक है भाई। इस ट्रोपोपॉज के ऊपर शुरू होता है स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर दो चीजों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। एक तो स्ट्रेटोस्फियर में ओजोन लेयर पाई जाती है, दूसरा जो हवाई जहाज उड़ते हैं वो स्ट्रेटोस्फियर में होते हैं, क्योंकि स्ट्रेटोस्फियर में वर्टिकल मूवमेंट ऑफ विंड नहीं होता, जबकि ट्रोपोस्फियर में वर्टिकल मूवमेंट ऑफ विंड होता है। तो अगर हवाई जहाज ट्रोपोस्फियर में उड़ेंगे तो हवाई जहाजों में टर्बुलेंस बहुत ज्यादा होगा और सेफ नहीं होगा। लेकिन स्ट्रेटोस्फियर में जब हवाई जहाज उड़ते हैं तो टर्बुलेंस भी कम होता है और सेफ भी होता है comparatively with respect to troposphere. तो जब ये वार्मिंग होती है, कौन सी वार्मिंग? Sudden Stratospheric Warming. इस Sudden Stratospheric Warming के चलते कुछ चीजें होने लगती है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो ग्राउंड लेवल पे लोग हैं उनको ये वार्मिंग फील नहीं होगी, पहली बात मैं आपको बता दूं। ये पोलर इलाके में हो रही है, आर्कटिक रीजन के ऊपर हो रही है, और ये साउथ पोल के ऊपर भी होती है, एंटार्क्टिक रीजन में भी होती है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, चूंकि ये Sudden Stratospheric Warming Polar Vortex के साथ जुड़ी हुई है और Polar Vortex का जो फिनोमिना है ना वो आर्कटिक रीजन के ऊपर ज्यादा डोमिनेंट है, एंटार्क्टिक रीजन के ऊपर ज्यादा डोमिनेंट नहीं है, क्योंकि सदर्न रीजन में समुंदर ज्यादा है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समुंदर कम है, जमीन ज्यादा है। और जमीन के होने से जो गर्मी है वो जल्दी होती है, जो ठंडी है वो जल्दी होती है, तो टेम्परेचर के चेंजेस जल्दी जल्दी होते हैं। एकदम से ठंडा हो जाएगा, एकदम से गर्म हो जाएगा। और ये एकदम से ठंडा एकदम से गर्म होने वाला जो फिनोमिना है वो ट्रोपोस्फियर और स्ट्रेटोस्फियर को भी अफेक्ट करता है, जिसके चलते ओवरऑल एटमॉस्फेरिक पैटर्न बदल जाता है। तो हमको इतना समझ में आया कि Sudden Stratospheric Warming में स्ट्रेटोस्फियर का जो टेम्परेचर पहले ठंडा था वो एकदम से गर्म हुआ, और इसी पोलर इलाके में, इसी आर्कटिक रीजन के ऊपर स्ट्रेटोस्फियर में एक चीज बनती है जिसको बोला जाता है Polar Vortex. ये Polar Vortex डिस्टर्ब हो जाता है, और जब ये Polar Vortex डिस्टर्ब हो जाता है तो ये जेट स्ट्रीम को भी डिस्टर्ब कर देता है। अब यहां पे आपके लिए एक चीज समझनी बहुत जरूरी है कि जेट स्ट्रीम्स क्या होती हैं। मैं जेट स्ट्रीम्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं।
दो इंपॉर्टेंट जेट स्ट्रीम्स आपको इस फिगर में दिख रही है। ऊपर दिख रही है आपको एक Polar Jet Stream, नीचे दिख रही है आपको एक सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम। एक और इंपॉर्टेंट जेट स्ट्रीम होती है जो कि इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बोलते हैं tropical easterly jet. Tropical easterly jet मैंने बहुत प्रॉपर तरीके से इस वीडियो में समझाया है और जेट स्ट्रीम्स कैसे ऑपरेट करती है, इनका क्या कंसेप्ट है, इसके लिए इस पर्टिकुलर वीडियो को देखिए जाके। जेट स्ट्रीम्स, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। इस पर्टिकुलर वीडियो में Polar Vortex और Sudden Stratospheric Warming इस Polar Jet Stream के साथ जुड़ी हुई है। Polar Jet Stream कुछ इस तरीके से हमारे पूरे अर्थ को ट्रेवर्स कर रहा है, सिंपल बात है। ओके, अब आप बोलोगे कि Polar Jet Stream होता कहां है, तो 60 से 70 डिग्री नॉर्थ या फिर कह लीजिए 55 से 60 डिग्री नॉर्थ या 50 से 70 डिग्री के बीच में कहीं पे भी ये Polar Jet Stream हो सकती है। तो 50 टू 70 डिग्री नॉर्थ और 50 टू 70 डिग्री साउथ लैटिट्यूड के बीच में कहीं पे भी ये Polar Jet Stream होती है। ओके, अब बात करते हैं Polar Vortex क्या होता है। Polar vortex is a whirling cone of low pressure over the poles. The polar vortex is strongest in the winter. It spins in the stratosphere. During winter, the polar vortex is the strongest due to difference in the temperature between polar and mid latitude region. अब समझते हैं कि ये Polar Vortex क्या है। देखिए दो कंडीशंस होती हैं। एक कंडीशन तो ये होती है कि आपका Polar Vortex स्ट्रांग है, एक कंडीशन ये होती है कि Polar Vortex कमजोर है। जब Polar Vortex स्ट्रांग होता है ना, चीजें ठीक होती हैं, डर की बात नहीं है। और जैसे Polar Vortex कमजोर पड़ने लगा, आप समझ लीजिए डर की बात है। और जब ये Sudden Stratospheric Warming होती है ना भाई, ये जो Polar Vortex है ना, ये कमजोर पड़ जाता है। And that is why this sudden stratospheric warming is dangerous. समझिए, Sudden Stratospheric Warming सीधे सीधे Polar Vortex के साथ जुड़ी हुई है। तो भाई Sudden Stratospheric Warming होगी, Polar Vortex कमजोर पड़ जाएगा, और अगर Polar Vortex कमजोर पड़ा तो प्रॉब्लम है। अब ये मैं आपको एक रीजन दिखा रहा हूं जो कि आर्कटिक रीजन के जस्ट ऊपर दिखता है, जो हमारा नॉर्थ पोल उसके जस्ट ऊपर दिखता है, और इस प्रकार का कुछ आपको Polar Vortex नजर आता है। देखिए यहाँ पे कैसे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में विंड्स घूम रही हैं, और ये विंड्स पता है कहां घूम रही हैं चक्कर में, ये स्ट्रेटोस्फीयर में घूम रही हैं, ये ट्रोपोस्फीयर में नहीं घूम रही है, स्ट्रेटोस्फीयर में घूम रही हैं। अब आप बोलोगे कि Polar Vortex बनता कैसे है। देखिए Polar Vortex के बनने का जो फिनोमिना है ना, मैं आपको समझाता हूं, थोड़ा सा ट्रिकी है बट ध्यान दीजिएगा। ये फिगर देखिए यहाँ पे, ये आपको 0 डिग्री इक्वेटर नजर आ रहा है, ये आपको 30 डिग्री नॉर्थ नजर आ रहा है, 60 डिग्री नॉर्थ नजर आ रहा है और ये पोल्स नजर आ रहे हैं। इक्वेटर पे गर्मी पड़ी, हवा ऊपर उठी, हवा ऊपर उठी, यहाँ पे बादल बने, पानी बरसा, ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं। ओके, फिर इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट से हवा ऊपर उठी, ये किस तरफ जाएगी, नॉर्थ की तरफ जाएगी और कुछ हवा साउथ की तरफ जाएगी। साउथ वाला फिगर मैंने दिखा नहीं रखा है, चूंकि फिगर हाथ से बना रहा हूं तो थोड़ा साउथ का फिगर दिखाना ट्रिकी होगा। वैसे मैंने ये फिनोमेना बहुत जगहों पर समझाया।
उसी प्रकार से 30 डिग्री नॉर्थ पे अगर इस जीरो डिग्री आपका कह सकते हो इक्वेटर पे बना लो प्रेशर बेल्ट, तो कहीं ना कहीं एक हाई प्रेशर बेल्ट बनना चाहिए पास में, जहां पे एयर सबसाइड करे बैलेंस करने के लिए चीजों को। तो 30 डिग्री नॉर्थ पे देखिए टेम्परेचर की वजह से एक लो प्रेशर और एक हाई प्रेशर ऑटोमेटिकली बन जाता है। तो इक्वेटर पे गर्मी ज्यादा है तो यहाँ पे लो प्रेशर ऑटोमेटिकली बन जाएगा, पोल पे सर्दी ज्यादा है तो यहाँ पे हाई प्रेशर ऑटोमेटिकली बन जाएगा। और इस इक्वेटोरियल के लो प्रेशर को और पोल के हाई प्रेशर को बैलेंस करने के लिए 30 डिग्री नॉर्थ पे बनता है एक हाई प्रेशर बेल्ट, ठीक है, जिसको आप बोलते हो सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, और 60 डिग्री नॉर्थ पे बनता है एक लो प्रेशर बेल्ट जिसको आप बोलते हो sub polar low pressure belt, sub polar low pressure belt. तो अब ये जो सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है, चूंकि ये लो है तो नीचे जो टेम्परेचर्स हैं वो गर्म होंगे, गर्म होने की वजह से हवा ऊपर की तरफ उठेगी। हवा जब ऊपर, अब मैं आपको एक बात बता दूं, ये 60 डिग्री नॉर्थ वाली जो जगह है ना, यहाँ बेसिकली कोई खास गर्मी होती नहीं है, यहाँ ठीक ठाक सर्दी होती है। बट चूंकि यहाँ पे हवा दो जगहों से कन्वर्ज हो रही है और नीचे जमीन है तो हवा ऊपर ही जाएगी। तो ये हवा ऊपर की तरफ गई। जब ये हवा ऊपर की तरफ गई, यहां पहुंच के इसने थोड़ा बहुत पानी बरसाया, कुछ हवा इस तरफ चली गई वेस्टर्लीज की तरह और कुछ हवा इस तरफ चली गई पोलर ईस्टर्ली की तरह। इसको आप बोलते हो पोलर ईस्टर्ली। और यहां पे बनी पोलार सेल। इन दो सेल्स के नाम क्या है बताइए। ये है भाई आपकी सेल नंबर वन और ये है आपकी सेल नंबर टू। ये सेल नंबर वन और सेल नंबर टू क्या है? ये सेल नंबर थ्री मैंने आपको बता दिया पोलार सेल है, ठीक है। इस पोलार सेल में ऊपर जो हवा उड़ रही है ये है polar easterly, as simple as that. ये जो पोलार ईस्टर्ली है ना, ये आगे जाके Polar Vortex बनाएगी। यही पोलार ईस्टर्ली की हवाएं फेरेल लॉ की वजह से या फिर आप कह लीजिए कोरियोलिस फोर्स की वजह से इस प्रकार से घूमने लगेंगी आर्कटिक रीजन के ऊपर और क्या बना लेंगी, Polar Vortex बना लेंगी। अब ये जो Polar Vortex होता है ना, ये ठंडी को अपने जगह पे कंस्ट्रेन करके रखता है। और एक और चीज है जो कि Polar Vortex को कंस्ट्रेन करके रखती है। आप समझिए, इसके चारों तरफ अगर आप मानो तो एक ऐसे जेट स्ट्रीम भी बहती हुई जाती है। समझ गया बात को? ये Polar Vortex अंदर है और इसके बाहर जेट स्ट्रीम है। आपको पता है Polar Vortex ठंडा है और जेट स्ट्रीम के अंदर कहीं ना कहीं Polar Vortex रहता है। अगर ये Polar Vortex तोड़ के जेट स्ट्रीम के बाहर आ गया तो यूएस, यूरोप और रशिया यहां काफी ठंडी पड़ने लगेगी। तो Polar Vortex जब स्ट्रांग है तो वो इतने इलाके में जहां पे वो घूम रहा है यहीं तक वो स्टेबल रहेगा, बाहर की तरफ नहीं निकलेगा, जेट स्ट्रीम को तोड़ के बाहर नहीं निकलेगा। अगर ये Polar Vortex जेट स्ट्रीम को तोड़ के बाहर निकल आया तो प्रॉब्लम आ जाएगी। अब इधर देखिए आपको स्टेबल Polar Vortex नजर आ रहा है और जेट स्ट्रीम भी बहती नजर आ रही है। अगर ये स्टेबल Polar Vortex किसी वजह से स्टेबल नहीं रहा तो ये जेट स्ट्रीम को तोड़ के बाहर निकल आएगा, और जेट स्ट्रीम को तोड़ के बाहर निकल आएगा तो यूएसए की ये जगहें जो पहले जेट स्ट्रीम जहां नहीं पहुंच रही थी वहां अब जेट स्ट्रीम पहुंच जाएगी और ये जगहें जबरदस्त ठंडी हो जाएंगी।
और इस ठंडी का सबसे तगड़ा उदाहरण मिशिगन नाम का ये शहर, वहाँ पे है एक लेक मिशिगन, और लेक मिशिगन के हालात देखिए, ये पूरी बर्फ बन चुकी है। आप लिटरली इस लेक मिशिगन के ऊपर दौड़ सकते हैं, इतनी जबरदस्त ठंडी। किसकी वजह से? Polar Vortex टूट गया, जेट स्ट्रीम बाहर की तरफ फैल गई, वो यूएसए में पहुँची, हर चीज बर्फ बन गई। और अब आते हैं किस पे? Sudden Stratospheric Warming में। ये जो स्ट्रेटोस्फेरिक Polar Vortex है ना, इसमें ठंडी हवाएँ होती हैं, आर्कटिक सर्कल के ऊपर ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने लगता है। जब ये Polar Vortex एकदम से टेम्परेरली वीकन हो जाता है तब प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और ये वीकन एक वजह से होता है कि कभी-कभी स्ट्रेटोस्फीयर में जो टेम्परेचर है वो 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। आपको पता है कि ये जो Polar Vortex है ये लो प्रेशर इलाका है। लो प्रेशर इलाका क्यों है? क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको समझाया, ये पूरा जो प्रोसेस समझाया, पोल्स के ऊपर हाई प्रेशर होता है, बट वो हाई प्रेशर नीचे की तरफ होता है। अगर आप ट्रोपोपॉज के पास चले जाओगे, स्ट्रेटोस्फीयर में चले जाओगे, तो वहाँ पे जो प्रेशर है वो लो प्रेशर है, क्योंकि वहाँ पे जो हवाएँ बह रही हैं वो पोलर ईस्टर्ली हैं, और पोलर ईस्टर्ली कहीं ना कहीं सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट से आ रही है, तो हल्की फुल्की गर्म है। लेकिन अगर आप बिल्कुल ही पोल पे नीचे की तरफ रहोगे तो भाई ठंडी बहुत ज्यादा होती है। समझ के बात को? इसीलिए ये जो Polar Vortex का इलाका है इसको लो प्रेशर कहा जाता है। लो प्रेशर क्यों कहा जाता है? क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल ये जमीन पे नहीं है, ठीक है, ट्रोपोपॉज के ऊपर है, ट्रोपोपॉज के पास है, और वहाँ पे प्रेशर लो होता है, ठीक है, वहाँ पे प्रेशर लो होता है। Polar Vortex में हवाएँ घूमती रहती हैं। सर्दियों के समय पे Polar Vortex बहुत स्ट्रांग होता है, क्योंकि सर्दियों के समय में पोल्स ठंडे होते हैं और मिड लैटिट्यूड्स उतने ठंडे नहीं होते हैं, तो विंटर्स के टाइम पे कहीं ना कहीं टेम्परेचर डिफरेंस ज्यादा होता है। और जब टेम्परेचर डिफरेंस, देखिए जब सूरज नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होगा, मैं आर्कटिक पोल की बात कर रहा हूँ, जब सूरज नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होगा तो जो टेम्परेट रीजन्स हैं और जो पोलर रीजन्स हैं उनके बीच का जो टेम्परेचर डिफरेंस होगा वो उतना नहीं होगा। लेकिन जब सूरज साउदर्न हेमिस्फीयर में चला जाएगा तो आर्कटिक पोल का एक बहुत बड़ा हिस्सा तो पूरा पूरा किसमें चला जाएगा? अंधेरे में चला जाएगा। नॉर्दर्न लैटिट्यूड्स में जो टेम्परेट वाला रीजन है वहाँ थोड़ी बहुत सन की किरणें पहुँच रही होंगी, तो जो टेम्परेचर डिफरेंस हो जाएगा टेम्परेट रीजन्स में और पोलर रीजन्स में बहुत ज्यादा हो जाएगा। और ऐसे समय में Polar Vortex स्ट्रांग होता है, ठंडी हवाओं को अपने में समेट के रखता है और जेट स्ट्रीम को ठंडी हवाएँ तोड़ नहीं पाती है। लेकिन एकदम से अगर इस Polar Vortex में किसी भी वजह से जबरदस्त गर्मी हो जाए तो इस गर्मी को बोला जाता है Sudden Stratospheric Warming। और ये जो एकदम से गर्मी होती है ना, Sudden Stratospheric Warming, ये इस Polar Vortex को कमजोर कर देती है। और जब ये Polar Vortex कमजोर होगा ना, ये जेट स्ट्रीम को तोड़ के बाहर की तरफ निकलेगा। And this is a very dangerous phenomena. ये चीज बहुत प्रॉब्लमेटिक होती है, समझ गए भाई? तो जब तक ये Polar Vortex स्ट्रांग है तब तक तो चीजें ठीक है, जेट स्ट्रीम के अंदर कंटेंट है, जेट स्ट्रीम भी अपनी जगह पे चल रही है, ज्यादा खतरनाक माहौल नहीं बना रही है। लेकिन Polar Vortex कमजोर हुआ तो भाई जो लो प्रेशर था वो टूट गया, हवा बाहर की तरफ निकली, जेट स्ट्रीम को तोड़ के बाहर की निकल निकल गई, ठंडी बहुत ज्यादा हो गई। अब यहाँ पे बहुत सारी थ्योरीज है कि भाई ये Sudden Stratospheric Warming होती क्यों है? देखिए, ऐसा नहीं है कि Sudden Stratospheric Warming हर साल होती है, कभी भी होती है और उसके ऊपर जो अभी भी आप कह सकते हो कि रिसर्च है वो चालू है। और Sudden Stratospheric Warming केवल नॉर्थ पोल पे नहीं होती है, साउथ पोल पे होती है। नॉर्थ पोल और साउथ पोल दोनों जगह पे होती है Sudden Stratospheric Warming. North pole में थोड़ी ज्यादा होती है, रीजन बीइंग कि वहाँ पे जमीन ज्यादा है, तो जमीन ज्यादा होने की वजह से एकदम से ठंड होना, एकदम से गर्मी होना, ये नॉर्थ पोल में कॉमन बात है। जैसे एल नीनो की बात की जाए, अभी भी एल नीनो साउदर्न ऑसिलेशन ये एक ऐसा एटमॉस्फेरिक फिनोमिना है जिसको साइंटिस्ट पूरी तरीके से समझ नहीं पाए हैं। उसी प्रकार से Sudden Stratospheric Warming और Polar Vortex ये ऐसे एटमॉस्फेरिक फिनोमिना है जिनको आज भी पूरी तरीके से समझा नहीं गया है। बस कहीं ना कहीं इस चीज पे बहुत बहस हो रही है कि ये जो Sudden Stratospheric Warming है इसको एडवांस में प्रेडिक्ट कर लिया जाए, चूँकि एडवांस में प्रेडिक्ट कर लेंगे तो जो एडवर्स वेदर इवेंट्स होंगे उसके लिए कम से कम हम तैयार तो रहेंगे। तो क्या कर रही है Sudden Stratospheric Warming? Polar Vortex को तोड़ रही है, जिसकी वजह से जेट स्ट्रीम का जो नॉर्मल फ्लो है वो बिगड़ जा रहा है, जिसके चलते एकदम से जो ठंड है वो यूके, रशिया, यूरोप जैसी कंट्रीज में जा सकती है। अब इससे होगा क्या? अगर Sudden Stratospheric Warming होती है, जेट स्ट्रीम बाहर की तरफ फैल जाएगी, जेट स्ट्रीम बाहर की तरफ फैल जाएगी, तो जो नदर्न यूरोप है, नदर्न यूरोप में तो भाई ठंडा और ड्राई वेदर हो जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जेट स्ट्रीम नदर्न यूरोप में पहुँच जाएँगी तो बिल्कुल ही ठंडी हो जाएगी। और जो सदर्न यूरोप है वो माइल्ड, वेट और विंडी रहेगा। और जो बाउंड्री इलाके होंगे वहाँ पे कोस्ट ईस्टर्ली विंड्स डेवलप होंगी। अभी उतना डीप जाने की जरूरत नहीं है, जितना आपके लिए जरूरी है उतना समझा रहा हूँ। इनफैक्ट जितना जरूरी नहीं है उससे ज्यादा ही समझा रहा हूँ। जरूरी यह है कि इस प्रकार के जो इवेंट्स हैं इनको हम प्रेडिक्ट कर सकें, और ये इवेंट्स कहीं पे भी हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये जो पूरा का पूरा जो आपका Polar Vortex है ये एकदम से टूटेगा और हर जगह जेट स्ट्रीम बाहर निकल जाएगी, नहीं। कभी-कभी एक लोकल इलाके में ये Sudden Stratospheric Warming होती है और उस लोकल इलाके का Polar Vortex डिस्टर्ब होता है, जिसकी वजह से बाहर की तरफ से जो जेट स्ट्रीम आ रही है उसको डिस्टर्ब कर देता है। तो कभी-कभी इंडिविजुअल Sudden Stratospheric Warming के इवेंट्स होते हैं जिसकी वजह से लोकली जेट स्ट्रीम पे इफेक्ट आता है, जिसकी वजह से जो टेम्परेचर चेंजेस है वो कुछ एक पर्टिकुलर इलाके तक रहेंगे। कभी-कभी ये चेंजेस बहुत बड़े हो जाते हैं। इन चेंजेस को समझने के लिए सैटेलाइट और बहुत से और ऑब्जर्वेशन मैकेनिज्म साइंटिस्ट ने तैयार किए हैं। और कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो हम लोग एक हफ्ते पहले अब ये जान सकते हैं कि कब Sudden Stratospheric Warming होने वाली है। Sudden Stratospheric Warming को डेवलप होने में कम से कम कुछ हफ्ते लगते हैं और हो सकता है उनका इफेक्ट आने तक एक महीना भी बीत जाए। तो कहीं ना कहीं सैटेलाइट ऑब्जर्वेशन के थ्रू हम इसके एडवर्स इफेक्ट्स को रोक सकते हैं। Sudden Stratospheric Warming के जो इवेंट्स हैं तो 2021 में एक इवेंट देखने को मिला जो 5 जनवरी 2021 को हुआ, और इसके इफेक्ट्स कहीं ना कहीं हमारे जो बे ऑफ बंगाल का इलाका था यहाँ तक नजर आए। तो बे ऑफ बंगाल में बहुत सारे लो ठीक है, प्रेशर के डिप्रेशंस बने। उस लो प्रेशर के डिप्रेशंस के चलते एक लिमिटेड लेवल पे साइक्लोनिक एक्टिविटी हुई, जिसके चलते जो कोस्टल इलाके थे साउदर्न वाले उनमें काफी बारिश देखने को मिली। इनफैक्ट कोस्ट इलाके में नहीं, ये जो साइक्लोनिक डिप्रेशंस थे वो काफी हद तक इंडिया के ऊपर भी आए और उन्होंने ऑलमोस्ट पूरे साउथ इंडिया में बारिश करवाई। और बे ऑफ बंगाल में ये जो लो प्रेशर साइक्लोनिक आप कह सकते हैं इवेंट्स हो रहे हैं, they are very much linked to this sudden stratospheric warming. क्योंकि Polar Vortex टूटा है और वो Polar Vortex की वजह से जेट स्ट्रीम्स टूट के टेम्परेट जोन्स तक आ रही हैं, तो जो टेम्परेट जोन में टेम्परेचर पैटर्न था वो टूट गया, हवा का फ्लो था वो टूट गया, और कहीं ना कहीं वो जो हवा का फ्लो है ना वो पूरी दुनिया में इफेक्ट डालता है। और इंडिया में किस प्रकार से इफेक्ट डाल रहा है? बे ऑफ बंगाल में छोटे-छोटे लो प्रेशर के ट्रॉपिकल डिप्रेशंस बन रहे हैं, जिसकी वजह से हल्की फुल्की साइक्लोनिक एक्टिविटी हो रही है और पानी बरस रहा है। 2019 में भी एक ऐसा ही Sudden Stratospheric Warming वाला इवेंट हुआ था, जिसके चलते जेट स्ट्रीम टूटी, यूएस के ऊपर आई और लेक जो मिशिगन थी शिकागो में वो पूरी तरीके से फ्रीज हो गई। ये फिगर तो मैंने आपको दिखाई दिया है। 2018 में एक ऐसा ही Sudden Stratospheric Warming हुई थी जिसको बोला था बीस्ट फ्रॉम द ईस्ट। ये कहां पे हुई थी? ये यूके में हुई थी। तो Polar Vortex और Sudden Stratospheric Warming एक दूसरे के साथ कैसे जुड़े हुए हैं, जेट स्ट्रीम्स का इसमें क्या रोल है, ये दोनों चीजें जितना आसान तरीके से जितना जरूरत है वो मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश की। आप अपने व्यू पॉइंट्स इस वीडियो के बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक भी करिएगा। Thank you for watching friends, have a great day, good.